हेलो गाइज, विल्कम बैक टू माई चैनल, आज की वीडियो टीजर्स टे स्पेशल है, तो आज की वीडियो में मैं डॉक्टर शर्बपुली राधाकृष्णन की एक फोटो फ्रेम बनाऊंगी, ये फोटो फ्रेम बनाने के लिए मैंने जो भी चीज यूज किया है वो मैं बता दीती हूँ, यहाँ पर मैंने पीवी सी प्लास्टिक, कार्डबोर्ड, ब्लैक टेप, फेवी क्रिल, कलर, गोल्डन एंड, सिल्वर, ग्लिटर, फेवी गम, फेवी कॉल, एंड सीजर का यूज किया है फोटो को ड्रॉ करने के लिए मैंने एक रेफरेंस पिक्चर ले लिया है अब एडिट अप्शन पे जाके पिक्चर को फ्लिप करके सेफ कर लिया है सेफ कर लेने के बाद पिक्चर को प्रिंट आउट कर लिया है प्रिंट आउट की उपर पीवी से प्लास्टिक को रखके मैं आउटलाइन ड्रॉ कर लूँगी आउटलाइन ड्रॉ अब देखिए आउटलाइन कितना एक्यूरेट बना है आउटलाइन के बाहर जो बैक्राउंड है वहाँ पे मैं ब्लैक फेबिक रिल कलर के साथ थोड़ा पानी एट करके कलर करूंगी फास कोड हो जाने के बाद उसको सुखाना पड़ेगा सुखने के बाद सेगेन कोड देना होगा झाल पुलराईन के बाद सेगे पलाब एक्यूरे असे दिर आंण में अब्लाब पानी एक्यूरेट झालाइन के बाद सेगे होगा एक्यूरेसे वीं आट ब्लाइन के दो सेगा है आटने के बाद अब मैं फेवी गाम की उपर ग्लीटर का यूज़ करूंगी जिस जगह पे ग्लीटर अच्छी तरीके से नहीं लगा है उस जगह पे मैं फिर से गाम लगा के ग्लीटर का यूज़ करूंगी जिस जगह पे ग्लीटर का यूज़ करूंगी जिस जगह पे ग्लीटर का यूज़ करूंगी जिस जगह पे ग्लीटर का यूज़ करूंगी जिस जगए लादिया जिस जगए भ्लीटर का यूज़ झाल झाल जिस जगह पे ग्लीटर अच्छी तरीके से नहीं लगा है उस जगह पे मैं फिर से गम लगा के ग्लीटर का यूज़ करूंगी अब इसको अच्छी तरीके से सुखाना पड़ेगा सुखाने के लिए मुझे पाथ खंटा लगा है अब मैं एक A4 साइस की कार्ट बोट की उपर गम लगा के उसको अच्छी तरीके से चिपका दूंगी अब मैं लगा है और एक कार्ट बोट भी उसके साइथ चिपका दूंगी अब मैं फोटो फ्रेम की चाड़ो और ब्लेक टिप यूस करूंगी अब मैं लगा है अब मैं लगा है अब मैं लगान यह चिता दी झाल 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 दोस्तों आप लोग देख सकते हैं डॉक्टर शर्वोपुली राधाक्रिश्नन का फोटो कितना अच्छा बना है मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक, कॉमेंट, शेर और सब्स्राइब करना मत भूलना और साथी साथ बेल आइकोन को भी प्रेस कर लेना मेरी वीडियो इतना दूर देखने के लिए थेंक्यू सो मच और हैपे टिचस्टे जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में